पांच भीगेवे बदाम खाने का रूटीन होता है इसका मतलब हम सब जानते हैं कि नट्स हमारे लिए कितने हल्दी है नट्स अक्चल में सीड्स होते हैं जो एक हार्ट शेल के अंदर पाई जाते हैं और इस शेल में वो प्रोटेक्टेड रहते हैं इंडिया में काफी वराइटी के नट्स अवैलेबल है जैसे कि पदाम, काजू, अक्रोट, पिस्ता नट्स के बेनेफिट्स की अगर हम बात करें तो ये एक नूट्रिशन का खजाना है नट्स को खाने से सिर्फ हमारी बॉडी ही हेल्दी नहीं रहती है पर हमारी स्केन भी खूबसूरत रहती है और हमारे बालो के लिए है बहुत जाब जादा फाइदे मत भी यह तो हम सबी जानते हैं कि नट्स में काफी सारे घुड़ फैट्स होते हैं जो हमारे कुलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं और हमारे हार्ट को भी हेल्दी रखते हैं फैट्स के साथ-साथ इनमें कुप सारा प्रोटीन भी होता है जो हमें काफी एनर्जी देते हैं और हमारे ब्रेन सेल्स को रिपेर करने में मदद करते हैं जिससे हमारी कोई भी दिमागी काम या सोचने समझने के पावर में सुधार आता है प्रोटीन हमारे मसल रपेर के लिए भी बहुत जादा इंपॉर्टिट है इस्पेशली अगर आप एक्सरसाइज करते हैं प्रोटीन को पचाने वेगी काफी लंबा समय लगता है जिससे हमारा पेट लंबे समय तक भरावा पील रहता है और हमारे वेट लॉस में हमें सहायता मिलती है नट्स जैसे अख्रोट और बदाम में कूप सारा फाइबर भी होता है जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टिम को ठीक रखने में मदद करता है अख्रोट में कापी अच्छी माकरा में ओमेगा 3 पाया जाता है जो हमारे शरीर और दिल को बहुत लाबकारी होता है अख्रोट जैसे नट्स हमें कैंसर जैसी बीमारियों से भी बचने में मदद करते है नो डाउट नट्स में बहुत सारे हेल्फ बेफिक्स है पर क्योंकि ये फैट में हाई होते हैं हमें उन्हें small quantities में खाना चाहिए रोजाना जैसे 8 से 10 पीसे क्योंकि anything in excess is bad for health आप नट्स को अपने डाइट में अलग-अलग तरीके से अड़ कर सकते हैं जैसे कि आप उन्हें रॉख खा सकते हैं या रोस्ट करके खा सकते हैं अपने mid-meal snacks के जैसे क्योंकि आपको लंबे समय तक full feel करने में मदद करते हैं और ये कैरी करने में भी बहुत ही easy है आप नट्स का nut butter बनाकर उसे toast, biscuit या खाकरा के साथ खा सकते हैं आप नट्स को soap करके उसका nut milk भी बनाकर पी सकते हैं और ये specially उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिनने दूद की allergy हैं इसके इलावा आप नट्स को salad, शीरा या खीर में add कर सकते हैं या तो तो पिर उसकी चिक्की बनाकर भी खा सकते हैं हमें एक बार का भ्यान अपना बहुत ज़रूरी है कि नट्स में कुछ ऐसे substances होते हैं जो हमारे digestive system को irritate कर सकते हैं इसलिए नट्स को soap करके खाना बेटर है क्योंकि उससे ये substances कम हो जाते हैं और हमें ज्यादा से ज्यादा health benefits मिल सकते हैं नट्से आप नट्स को ओवरनाइट सोप करिये या कम से कम चार से चे गंटे सोप करके फिर खाएं क्योंकि नट्स में बहुत जादा ओयल कंटेंट होता है ये जल्दी से खराब हो सकते हैं जिससे इनमें एक खट्टी टेस्ट और अजीब सी स्मेल आती है और ये नट्स हेल्द के लिए अच्छे नहीं होते हैं अगर आपको इनकी शेर्फ्लाइट बढानी है इन्हें एर्टाइट डबो में स्टोर करके रफना बहुत ज़रूरी है तो नट्स को अपने डेली डायेट में इंक्लूट कीजे और स्मार्ट रहिए